बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने इस online YouTube channel advance learning institute में। आज हम लोग देख रहे हैं मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान का एक और महत्वपूर्ण टॉपिक, ठीक है। इसके अलावा मैंने कई महत्वपूर्ण टॉपिक बताए हैं जहां से प्रश्न हमेशा मध्यप्रदेश की परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो आज ये मैं मध्यप्रदेश की प्रमुख सांस्कृतिक अकादमी के बारे में बात करने वाला हूँ। प्रमुख जो सांस्कृतिक अकादमी है वो कौन सी कौन सी है, उसको किस किस क्रम में आपको याद करना चाहिए। तो सबसे पहले आप याद करेंगे मध्यप्रदेश कला परिषद। मध्यप्रदेश कला परिषद जो है इसका जो इसकी जो अकादमी है वो कहाँ पे स्थित है, तो भोपाल में। पहला क्वेश्चन ये हो गया। दूसरा, ये कब कब इसकी स्थापना की गई, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई थी, ठीक है, उन्नीस सौ बावन में, सॉरी उन्नीस सौ बावन में। फिर इसकी साहित्य परिषद की बात करें तो साहित्य परिषद का भी भोपाल में है और ये उन्नीस सौ चौवन में आई थी, ठीक है, ध्यान रखना है। और इसके बाद आपको उन्नीस सौ चौवन के बाद उन्नीस सौ छप्पन का याद करना है। उन्नीस सौ छप्पन में क्या आया था, पुरातत्व एवं अभिलेखागार संग्रहालय, ये भोपाल में है और कब ये बना, उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है। उन्नीस सौ छप्पन के बाद आप आ जाइए सीधे हिंदी हिंदी अकेडमी में। तो मध्यप्रदेश हिंदी ग्रंथ अकादमी जो है वो भोपाल में है, भोपाल में है और 1969 पे इसकी स्थापना हुई थी। इसके जस्ट बाद फिर आया था कौन सा, उर्दू, ठीक है, तो उर्दू आया था। मैं आपको बता दूं मध्यप्रदेश उर्दू अकादमी जो है वो 1976 में आई थी, ध्यान रखना है, 1976 में आई थी और भोपाल में ही इसका मुख्यालय है, ठीक है। फिर आपको याद कर लेना है कि कालिदास अकेडमी जो है ये उज्जैन में है। कहाँ है ये, उज्जैन में। 1977 में आई थी उज्जैन में कालिदास जो है वो 1977 में अकेडमी आई थी, ठीक है। भारत भवन की जो स्थापना है वो भोपाल में उन्नीस सौ बयासी में हुई। कई बार मध्यप्रदेश की परीक्षाओं में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो तुलसी एकेडमी है, मध्यप्रदेश तुलसी एकेडमी, ये कहाँ है, भोपाल में है और ये इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सतासी में, इसको ध्यान रखना है। कालिदास की हुई थी उन्नीस सौ सतहत्तर उज्जैन में और इनकी तुलसी जी की हुई थी कहाँ, भोपाल उन्नीस सौ सतासी, मतलब दस वर्ष पश्चात, ठीक है, बाद में। फिर आपको और क्या याद रखना है, तो आपको अल्लामा इकबाल अदबी अकेडमी जो है भोपाल में है और भोपाल में उन्नीस सौ चौरासी में है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये हो गया उर्दू एकेडमी, ठीक है। इसके बाद आपको ये याद रखना है, ये भी प्रश्न एक पूछा जाता है कि उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत एकेडमी कहाँ है, तो मैहर सतना में है और 1979 में इसकी स्थापना हुई थी। तो ये भी आपको प्रश्न एक इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। बचा क्या आपका संस्कृत एकेडमी, तो संस्कृत एकेडमी की जो स्थापना थी उन्नीस सौ पचासी में हुई थी, ध्यान रखना है ये भी। तो हिंदी, उर्दू, संस्कृत, तो हिंदी सबसे पहले 1969, उर्दू आपकी जो हुई थी वो 1976 और उसके बाद नौ साल बाद बिंध मध्यप्रदेश की संस्कृत एकेडमी स्थापना भोपाल में हुई उन्नीस सौ पचासी में। तो ये कुछ महत्वपूर्ण क्या थे साहित्य अकेडमियाँ थी जो आपको याद करनी है, ठीक है। तो एक नज़र में फटाफट इसको कैसे देखना है, कैसे याद करना है, ये मैंने आपको तरीका बताया है, ठीक है। तो इसी तरह की कई सारी वीडियो मैंने मध्य प्रदेश की यूट्यूब में अपलोड की हुई हैं, छोटी-छोटी लेकिन इंपॉर्टेंट, तो उनको जाके आप यूट्यूब में मेरे चैनल में देख सकते हैं। या फिर आप अगर वहाँ से नहीं देख पा रहे हैं, नहीं मिल पा रही है, तो आप मुझे इस व्हाट्सअप नंबर पे ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। इसमें अगर कोई भी वीडियो मैं डालता हूँ यूट्यूब में तो पहले इसमें मैं शेयर करता हूँ, तो आप लोग को मिल जाएगा, ठीक है। तो इसमें व्हाट्सअप ग्रुप में आप ज्वाइन हो जाएँ, अपना नाम लिख दें, आप कहाँ से हैं वो उस प्लेस का नाम लिख दें, ठीक है। तो मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूंगा। चलिए इस वीडियो में, इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है। और आगामी आपकी जो परीक्षाएं हैं उनके लिए आपको बहुत बहुत बधाई, कॉन्ग्रेचुलेशन, एक गवर्नमेंट जॉब आप कम से कम पा सकें, ठीक है। तो धन्यवाद।